A very special good evening to all of you my lovely students. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे, पढ़ाई भी ज़बरदस्त चल रही होगी। दोस्तों आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा खास होगी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो बिहार Paramedical 2022 की तैयारी कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग जीके के यानी जनरल नॉलेज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए। और दोस्तों क्लासेस पीडीएफ के लिए अगर आप लोग हर एक क्लास का पीडीएफ चाहते हैं तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी अवश्य जुड़ जाइए। इसके लिए आपको जाना होगा टेलीग्राम चैनल पे और वहाँ सर्च करना होगा प्यारे बच्चों Study with Ritesh. जी हाँ, वहाँ सर्च करना होगा Study with Ritesh और हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाना होगा। यानी हमारे टेलीग्राम से जुड़ने से फ़ायदा ये होगा कि आपको हर एक क्लास का पीडीएफ, नोट्स, रिकॉर्डेड वीडियो, हर एक चीज़ मिलेगा। एग्ज़ाम से रिलेटेड हर एक नोटिफिकेशन, हर एक अपडेट भी आपको उसी ग्रुप में पहुंचाया जाता रहेगा। ठीक है, तो बच्चों आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी अवश्य जुड़ जाइएगा। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
चलिए बच्चों, पहला क्वेश्चन है, रात्रि को आकाश में कौन सा ग्रह लाल दिखाई पड़ता है? बुध, मंगल, बृहस्पति, शनि। रात के समय में आकाश में कौन सा प्लैनेट रेड जैसा दिखाई प्रतीत होता है? तो जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन बी, यदि जिन बच्चों का आंसर है वो सही है तो मंगल ग्रह है ना, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? मार्स कहते हैं। ठीक है, तो मंगल ग्रह जो है ये रात के समय में लाल दिखाई प्रतीत होता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन याद रखना है। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि लाल ग्रह से किसको जानते हैं, तो आपको याद रखना है मंगल को। लाल ग्रह से किस ग्रह को जानते हैं? तो मंगल को जानते हैं। इसी तरह पूछ लेता है नीला ग्रह किसे कहते हैं, या फिर नीला ग्रह से किस ग्रह को जानते हैं, तो याद रखना है। बताइए नीला ग्रह से किसको जानते हैं? पृथ्वी को जानते हैं, मालूम ही होगा आप लोगों को। ठीक है, हाँ, तो चलिए अब एक बार ऑप्शंस पे नज़र डाल लेते हैं। बुध ग्रह के बारे में बात हुआ है, मरकरी। ठीक है, तो ये जो है सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह होता है। सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह कौन सा होता है? सूर्य का सबसे नज़दीकी, सूर्य का सबसे नज़दीकी वाला ग्रह कौन सा है? तो ये बुध है, यानी इसको मरकरी कहते हैं हम लोग। ठीक है, हाँ, अब बात करेंगे बृहस्पति ग्रह के बारे में, तो इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? जुपिटर कहते हैं। तो कभी-कभी पूछ लेता है कि सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बच्चों याद रखना है कि सौर मंडल का जो सबसे बड़ा ग्रह है वो है बृहस्पति ग्रह है, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है, सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा प्राकृतिक उपग्रह यानी सबसे ज़्यादा नेचुरल सैटेलाइट जो है किस प्लैनेट के पास है? बताइए, सबसे ज़्यादा प्राकृतिक उपग्रह किसके पास है? तो वो भी बृहस्पति के पास ही है, ठीक है। पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा प्राकृतिक उपग्रह इसी के पास है। सबसे ज़्यादा प्राकृतिक उपग्रह किस ग्रह के पास है? तो जी हाँ दोस्तों, बृहस्पति के पास ही है, याद रखना है बृहस्पति के पास, ठीक है, बृहस्पति जुपिटर के पास, ठीक है। अब यदि बात करेंगे शनि को, शनि के बारे में, तो पूछ लेता है कि कौन सा ग्रह आकार के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है? तो इसको इंग्लिश में सैटर्न भी बोलते हैं, सैटर्न, ठीक है। और क्वेश्चन पूछेगा, ऐसे पूछेगा कि कौन सा ग्रह, कौन सा ग्रह आकार, आकार के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है? आकार के अनुसार, आकार के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है, दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है। प्रश्न कैसे रहेगा, कौन सा ग्रह आकार के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है? तो ये है शनि है। पहला कौन है? तो अभी मैं बताया था बृहस्पति है, है ना। अगर पूछे कि आकार के अनुसार सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है तो वो आपका बृहस्पति हो जाएगा। लेकिन अगर पूछे आकार के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन है तो ये शनि है, सैटर्न है। ओके, तो चलिए बच्चों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है बच्चों, आणविक ऊर्जा अनुसंधान केंद्र स्थित है, कहाँ स्थित है ये? मुंबई में, बेंगलुरु में, हैदराबाद में, नई दिल्ली में। जल्दी से बताइए, जल्दी बताइए। देखिए ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है, अनुसंधान से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन पूछा गया है आपके एग्जाम्स में, तो जल्दी से बताइए आणविक ऊर्जा अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? मुंबई में, बेंगलुरु में, हैदराबाद में या नई दिल्ली में? तो जी हाँ दोस्तों, यदि आप लोग आंसर दे रहे हो मुंबई में, देन आप लोगों का आंसर सही है, ठीक है। तो मुंबई में स्थित है। अब देखिए कभी-कभी पूछ लेता है भारतीय कृषि अनुसंधान कहाँ स्थित है। अनुसंधान से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पूछ लिए जाते हैं। जैसे पूछ लेगा कि भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है, तो क्या जवाब दीजिएगा बताइए। भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो याद रखना है ये न्यू दिल्ली में है। कहाँ है? न्यू दिल्ली में है, ठीक है। अगर इसी तरह मैं पूछ लूँ भारतीय पेट्रोलियम संस्थान ये कहाँ है? भारतीय पेट्रोलियम अनुसंधान भारतीय पेट्रोलियम संस्थान बोलो, संस्थान, अनुसंधान से सही रहेगा संस्थान। तो पूछ लिया जाता है संस्थान या अनुसंधान से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो भारतीय पेट्रोलियम संस्थान ये कहाँ है? तो ये देहरादून में है, याद रखना बच्चों, देहरादून में, ठीक है, देहरादून, ठीक है। अब देखो देहरादून में एक और चीज़ है, एक और अनुसंधान है, क्या पूछ लेता है कि केंद्र वन अनुसंधान, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी वीवीआई कर लो, देहरादून में है ये चीज़ भी। केंद्र वन अनुसंधान, केंद्र वन अनुसंधान ये कहाँ है? तो ये भी बच्चों कहाँ है? देहरादून में ही है, देहरादून, ठीक है। आ रहा है समझ में? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन है बच्चों, अंत्योदय, अंत्योदय कार्यक्रम मुख्यतः किसके उत्थान के लिए लक्षित था? बताइए, औद्योगिक मजदूर के लिए, मजदूर के लिए, ग्रामीण गरीब के लिए या किसान के लिए? जल्दी से हर एक स्टूडेंट जवाब देंगे इस क्वेश्चन का। अंत्योदय कार्यक्रम जो था वो किसके उत्थान के लिए ये चीज़ बनाया गया था? तो जी हाँ दोस्तों, ये बनाया गया था ग्रामीण गरीब के लिए, ठीक है। ग्रामीण यानी जो गांव के गरीब लोग होते हैं, हेल्पलेस लोग होते हैं, उनके लिए ये कार्यक्रम जो है इसका उत्थान किया गया था, ठीक है। हाँ, ऑप्शन सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं। अच्छा एक क्वेश्चन बताइए तो यहाँ से, मजदूर है तो पूछ लेता है मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? मजदूर दिवस, लेबर डे कब मनाया जाता है? तो वेरी गुड दोस्तों, एक मई को, है ना, शाबाश, एक मई को मजदूर दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, वाणिज्य के किस क्षेत्र से बुल एंड बियर संबंध है? यानी वाणिज्य के किस क्षेत्र से बुल एंड बियर संबंधित है? बैंकिंग, विदेशी व्यापार, स्टॉक मार्केट या आंतरिक व्यापार? बताइए। तो देखिए बच्चों, जब भी, भी पूछे ना बुल एंड बियर ये किस चीज़ से संबंधित है, तो आंसर देना है स्टॉक मार्केट। तो जी हाँ दोस्तों, यदि आप लोगों ने ऑप्शन सी आंसर दिया है then आप लोग का आंसर सही है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर ऋतुएं होने का कारण है पृथ्वी का आकार, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, या पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर परिक्रमण, या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से जवाब दीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों।
तो जी हाँ दोस्तों, यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन सी दिया है then आप लोग सही हैं, है ना। तो पृथ्वी का, देखिए पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर परिक्रमण, जिसको हम लोग वार्षिक गति भी कहते हैं, इसी के कारण ऋतु परिवर्तन होते हैं, यानी ऋतुएं में परिवर्तन होती हैं। तो पृथ्वी पर ऋतुएं होने का कारण क्या है? तो पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करना, ठीक है। अब देखिए कभी-कभी पूछ लेता है दो तीन क्वेश्चन पृथ्वी से रिलेटेड कि पृथ्वी को कौन सा ग्रह कहा जाता है, तो अभी मैंने बताया था पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये पूछ लेता है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी डिग्री झुकी हुई है, बताइए पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी डिग्री झुकी हुई है? पृथ्वी अपने अक्ष पर, अपने एक्सिस पर कितने डिग्री झुकी हुई है? हाँ, कितने डिग्री झुकी हुई है? झुकी हुई है पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है जी? तो साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है? तो साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। अब क्वेश्चन ये पूछ लेता है कि पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है, बताइए। पृथ्वी अपनी धुरी पर, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? किस दिशा में घूमती है बच्चों, बता दीजिए जल्दी से। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? चलिए दो ऑप्शन लीजिए तो, पूरब से पश्चिम या पश्चिम से पूरब। जल्दी बता दीजिए बच्चों, जल्दी बताइए, पश्चिम से पूरब। दो ऑप्शन मैंने दिया है और मैं देख रहा हूं कि कौन-कौन स्टूडेंट सही जवाब दे रहे हैं। तो जी हाँ दोस्तों, पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूरब की दिशा में घूमती है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, पश्चिम से पूरब की दिशा में घूमती है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, यदि दो स्थानों के बीच समय में अंतर दो घंटे बीस मिनट का है तो देशांतर में अंतर होगा, यानी देशांतर जो है आपको बताना है। लेकिन इस क्वेश्चन को बनाने से पहले एक चीज़ आपको मालूम होना चाहिए कि पृथ्वी चार मिनट में, पृथ्वी चार मिनट में एक डिग्री देशांतर घूमती है। इतना याद होगा तभी बनेगा ये क्वेश्चन। क्या याद रखना है कि पृथ्वी चार मिनट में एक डिग्री देशांतर घूमती है। अब क्वेश्चन को पढ़ो। क्वेश्चन है यदि दो स्थानों के बीच समय में अंतर दो घंटा बीस मिनट का है। अब देखिए यहाँ पे दो घंटा बीस मिनट है, तो इस दो घंटे को मैं 120 मिनट लिख सकता हूँ, ऑफकोर्स लिख सकता हूँ। और फिर इसके बाद ये 20 मिनट दिया हुआ है, इसमें 20 मिनट मैं जोड़ दूंगा तो ये कुल कितना हो जाएगा, कुल 140 मिनट हो जाएगा। बस बन गया क्वेश्चन। और फिर बोला है कि तब देशांतर में अंतर कितना होगा, तो आप ही बताओ पृथ्वी चार मिनट में एक डिग्री देशांतर घूमती है तो 140 मिनट में 140 मिनट में कितने डिग्री देशांतर घूमेगी? तो कितने डिग्री देशांतर घूमेगी? तो एक काम करो 140 को भाग दे दो चार से, पता चल जाएगा। तो देखिए हाँ चार तिया बारह और चार पच्चे बीस, यानी पैंतीस डिग्री देशांतर आएगा, ठीक है। हाँ पैंतीस डिग्री देशांतर आएगा, तो ऑप्शन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, गोदावरी नदी कहाँ से होकर बहती है? महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र उड़ीसा व आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र कर्नाटक व आंध्र प्रदेश या महाराष्ट्र कर्नाटक उड़ीसा व आंध्र प्रदेश। देखिए दोस्तों गोदावरी नदी से प्रश्न पूछा जा चुका है, पहले भी दो से तीन बार पूछा जा चुका है। तो आप लोग बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो वेरी गुड, यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन ए दिया है then आप लोग सही हैं, है ना। तो गोदावरी नदी कहाँ से होकर बहती है? तो महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश से होते हुए ये बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है, ठीक है। हाँ तो मैं बता देता हूँ, याद रखना, प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी एवं देश में गंगा के बाद दूसरी सबसे बड़ी नदी है गोदावरी नदी, ठीक है। हाँ याद रखना है, इसको दक्षिण की गंगा, इसको दक्षिण की गंगा के नाम से भी जाना जाता है। और गोदावरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? ये मैंने बताया था नासिक के निकट से, है ना। गोदावरी नदी का जो उद्गम स्थल है ये कहाँ से है? तो नासिक के निकट से त्र्यंबक पहाड़ी से, नासिक के निकट से एक पहाड़ी है, कौन सी? त्र्यंबक, त्र्यंबक पहाड़ी से, ठीक है। हाँ तो गोदावरी नदी का उद्गम स्थल पूछेगा तो नासिक के निकट से त्र्यंबक पहाड़ी से ये नदी निकलती है। और ये नदी कहाँ जाकर गिरती है? तो बंगाल की खाड़ी में, ये भी याद रखना है, है ना। तो गोदावरी नदी कहाँ गिरती है, कहाँ गिरती है ये भी याद कर लो, नोट कर लो, बंगाल की खाड़ी में। गाइस क्लास अगर अच्छी लग रही हो तो एक लाइक जरूर दे देना, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव होता है? बताइए। उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, पंजाब। यानी किस राज्य में पूछा यह गया है कि किस राज्य में मानसून का जो है अधिक प्रभाव देखा गया है और देखा जाता भी है, बताइए। हाँ तो बच्चों दो ऐसे राज्य हैं, दो ऐसे राज्य हैं भारत के दो प्रमुख राज्य तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव देखा गया है। तो यहाँ देखिए, तो यहाँ केवल क्या दिया है, आंध्र प्रदेश तो दिया नहीं है, तमिलनाडु दिया है। तो ऑप्शन सी जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, हाँ चलिए एक बार क्वेश्चन को रीड कर देता हूं मैं, छोटा सा दिख रहा होगा आप लोगों को। क्वेश्चन है, संघ शासित प्रदेश दादर और नागर हवेली भारत में निम्नलिखित में से किन राज्यों के बीच स्थित है? यानी जो संघ शासित क्षेत्र है दादर नागर हवेली, ये भारत में किन राज्यों के बीच में स्थित है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश व मध्य प्रदेश, गुजरात व मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश व गुजरात, चौथा ऑप्शन है गुजरात व महाराष्ट्र। जल्दी से बता दीजिए प्यारे बच्चों। तो जी हाँ दोस्तों, संघ शासित क्षेत्र प्रदेश दादर नागर हवेली ये कहाँ है, ये किन दो राज्यों के बीच में है? तो गुजरात व महाराष्ट्र है ना। तो ऑप्शन डी जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे दादर नागर हवेली की। दादर और नागर हवेली ये क्या है? केंद्र शासित प्रदेश है। यहाँ की राजधानी क्या होगी बताइए जल्दी से, बिल्कुल फास्ट, बिल्कुल फास्ट बताना है, राजधानी क्या होगी? दादर और नागर हवेली, राजधानी क्या है यहाँ की बताइए। वेरी गुड, क्या है? सिलवासा, सिलवासा, ठीक है। चलिए बताइए तो वर्तमान में, वर्तमान में कुल कितने राज्य और कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? यानी वर्तमान समय में कुल कितने स्टेट्स हैं और कुल कितने यूनियन टेरिटरीज हैं बताइए कितने हैं? तो वेरी गुड, 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश है, 8 केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। हाँ चलिए हो गया। अच्छा एक पूछ लेता है कभी-कभी लक्षद्वीप के बारे में, तो ये भी क्या है? ये भी एक केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप, लक्षद्वीप है ना। यहाँ की राजधानी क्या है? कावारती है। अब बच्चों 2020 में क्वेश्चन पूछा था कि लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है। चलिए ये क्वेश्चन बताइए, लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है, ये प्रश्न आया था। लक्षद्वीप में कुल द्वीपों की संख्या, लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या कुल कितनी है? द्वीपों की संख्या कुल कितनी है? तो 36 है। वेरी गुड, 36 है, है ना। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, घाना पक्षी अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? केरल, राजस्थान, असम, असम, मणिपुर। बताइए, घाना पक्षी अभ्यारण्य ये जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? देखिए बच्चों, राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य से संबंधित प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर मैं जो जो इम्पोर्टेंट होगा वो मैं बता दूंगा आप लोगों को, ठीक है। लेकिन पहले आप लोग इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। घाना पक्षी अभ्यारण्य जो है ये कहाँ स्थित है? तो जी हाँ दोस्तों, ये राजस्थान में स्थित है। तो ऑप्शन बी यदि आप लोगों ने आंसर किया है then आप लोग सही हैं, है ना। हाँ, अब देखिए राजस्थान में एक और अभ्यारण्य है, कौन सा? रणथंबोर। पूछ लेता है कि रणथंबोर अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? बताइए, रणथंबोर अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये भी राजस्थान में ही है। और ये किस, ये किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है, ये किसके लिए फेमस है? तो ये जो है बब्बर शेर के लिए प्रसिद्ध है। पूछा जा सकता है, पूछा जा सकता है कि रणथंबोर अभ्यारण्य जो है ये किस जानवर के लिए फेमस है? तो बब्बर शेर, है ना, बब्बर शेर के लिए ये अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, ठीक है। इसी तरह एक पूछ लेता है कभी-कभी गिर वन, गिर वन राष्ट्रीय उद्यान। बच्चों ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, याद है? याद है आप लोग को? मैंने 2006 से 2010 का पेपर करवाया था अभी इससे पहले, तो वहाँ पर ये क्वेश्चन था कि नहीं था, आप ही लोग बताओ, था ना? था ना? तो देखिए मैं जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे ना सबको मैं कवर करने का प्रयास करता हूँ। बस आप लोग इसी तरह से अपना सपोर्ट बनाए रखिए, है ना, और रेगुलर पढ़िए, मेहनत कीजिए। देखिए हर एक स्टूडेंट को, जो भी मेहनती स्टूडेंट हैं, हर एक स्टूडेंट को कोई ना कोर्स जरूर मिलेगा, कोई ना कोई कोर्स जरूर मिलेगा। और जीएनएम का बात रहा तो जो बच्चे बहुत ज़्यादा मेहनत किए हैं, है ना, शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं अभी तक और अभी भी उनका पढ़ाई कंटिन्यू है, तो उनको तो भाई जीएनएम मिलना ही मिलना है, फिक्स है, है ना। लेकिन जो मनमौजी है, आज मन में आया पढ़ेंगे, कल मन में आया नहीं पढ़ेंगे, तो भाई उनका कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि पढ़ाई जो है ना तपस्या की चीज़ है। तपस्या, पढ़ाई जो है तपस्या की चीज़ है, बहुत ही कम लोगों को मिलता है ये चीज़, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट दिया है, आप लोगों ने अटेंटिवली पढ़ाई किया है मन लगाकर, तो आप लोग को तो कोर्स मिलना ही मिलना है, वो भी अच्छा कोर्स मिलेगा और आपके अपने मन मुताबिक कॉलेज में मिलेगा, ठीक है। हाँ चलिए बताइए, गिर राष्ट्रीय उद्यान, गिर वन है ना, गिर वन कहिए ठीक रहेगा, बोलिए, गिर वन राष्ट्रीय उद्यान, गिर वन राष्ट्रीय उद्यान ये भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये गुजरात में है। भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये गुजरात में है। और ये किस चीज़ के लिए फेमस है? याद रखना, ये भी जो है शेरों के लिए प्रसिद्ध है, ये केवल शेरों के लिए प्रसिद्ध है, शेरों के लिए, शेरों। बच्चों पूछा जा सकता है कि गिर वन राष्ट्रीय उद्यान किस जानवर के लिए ये प्रसिद्ध है, किस जानवर के लिए ये चीज़ फेमस है ये उद्यान? हाँ तो शेरों के लिए ये राष्ट्रीय उद्यान फेमस है, ठीक है। इसी तरह से पूछ लेता है काजीरंगा, सुने हो नाम? नाम सुने हो तो जवाब दीजिए। काजीरंगा नेशनल पार्क, बताइए ये भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये भारत के असम राज्य में स्थित है, ठीक है। और ये किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है, ये किस जानवर के लिए फेमस है? बहुत वीवीआई है इसको तो भाई क्या, इसको टिक लगा लो, वीवीआई में कर लो, स्टार लगा लो। काजीरंगा नेशनल पार्क ये भारत के असम राज्य में स्थित है और ये एक सींग वाला गैंडे के लिए फेमस है। एक सींग वाला गैंडा, एक सींग वाला गैंडा, एक सींग वाला गैंडा, ठीक है। हाँ, ये एक सींग वाला गैंडा के लिए ये राष्ट्रीय उद्यान, ये नेशनल पार्क फेमस है, ठीक है। तो बच्चों जितना भी इंपॉर्टेंट था मैंने सब बता दिया आप लोगों को। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है बच्चों, भारत में चंदन की लड़की, सॉरी चंदन की लकड़ी, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है कौन सा है? असम, केरल, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल। अब देखो थोड़ा सा लटपटा गया था, है ना, मुझे बोलना चाहिए था चंदन की लकड़ी, लेकिन चंदन की लड़की बोल रहा था। <laughs> हो जाता है कभी-कभी, सॉरी इसके लिए, है ना। तो भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है, यानी भारत के किस राज्य में चंदन की लकड़ी सबसे ज़्यादा पाई जाती है, ये भी बोल सकते हो आप लोग। तो असम, केरल, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, बताइए। तो जी हाँ दोस्तों, वेरी गुड। यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन सी दिया है कर्नाटक, then आप लोग सही हैं, है ना। तो कर्नाटक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन है बच्चों, सरदार सरोवर बांध परियोजना ये किस राज्य में स्थित है? देखिए ये, ये भी क्वेश्चन आया हुआ था, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है बच्चों, मैं बता चुका हूं आप लोगों को। सरदार सरोवर बांध परियोजना किस राज्य में स्थित है यहाँ पर पूछा है, और मैंने बताया था क्या कि ये किस नदी पर बनाया गया है, लेकिन उसके बाद मैंने राज्य के बारे में भी बताया था। तो मैं जितने भी क्वेश्चंस करवा रहा हूँ ना, आप सभी क्वेश्चनों को एक नोटबुक में नोट करते चलिए, ताकि बाद में आप लोगों को रिवीजन करते समय बहुत इजी होगा, मज़ा भी आएगा, ठीक है। बट पता नहीं आप लोग कर भी रहे हो कि नहीं कर रहे हो, बताओ तो कितने बच्चे नोट बना के पढ़ते हैं? मैं जीके का जो क्लास लेता हूँ, कितने बच्चे जीके का नोट्स बनाकर हर एक वीडियो को देखते हैं, नोट बनाते हुए हर एक वीडियो से जो है नोट बनाते हैं और हर एक क्वेश्चन को नोट करते हैं, बताइए कितने स्टूडेंट हैं, कितने स्टूडेंट हैं, जल्दी बताइए। हाँ देखिए नोट्स बनाइएगा ना तो आप ही लोग का फ़ायदा होगा। मैं जितने भी वीडियोस लेकर आता हूँ जीके का, अगर आप लोग उसको नोट्स बनाकर पढ़ रहे हो तो बाद में आप लोग का बहुत फ़ायदा होने वाला है, बहुत ज़्यादा। ये चीज़ आपको एग्जाम में समझ में आएगा, ठीक है। हाँ तो सरदार सरोवर बांध परियोजना ये भारत के किस राज्य में स्थित है? तो वेरी गुड, भारत के गुजरात राज्य में स्थित है, ठीक है। तो मैंने बच्चों एक दो क्वेश्चन और बता देता हूँ मैं आप लोग को, लिख लीजिए यहाँ से। अगर पूछे कि सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध ये किस नदी पर बनाया गया है, तो याद रखना है किस नदी पर बनाया गया है, तो ये नर्मदा नदी पर बनाया गया है। और ये कहाँ है? ये गुजरात में है, ठीक है, गुजरात में है। इसी तरह अगर पूछ लेगा हीराकुंड का बांध, बताइए, अगर आपसे पूछ लेता है हीराकुंड का बांध ये किस नदी पर बनाया गया है, तो याद रखना है ये महानदी पर बनाया गया है। कहाँ बनाया गया है? महानदी पर बनाया गया है। किस राज्य में है ये? उड़ीसा में है, उड़ीसा, ठीक है, लिख लीजिएगा। अब एक क्वेश्चन ये पूछ लेता है टिहरी बांध के बारे में। टिहरी, टिहरी बांध ये किस नदी पर बनाया गया है, तो ये भागीरथी नदी के पर बनाया गया है, है ना। ये बांध जो है भागीरथी नदी पर बनाया गया है और ये कहाँ है? उत्तरांचल में है, उत्तरांचल लिख लेना, या उत्तराखंड बोल सकते हो, उत्तराखंड कह देना, ठीक है, हाँ उत्तराखंड। तो सरदार सरोवर बांध ये नर्मदा नदी पर बनाया गया है जो कि गुजरात में है। हीराकुंड का बांध महानदी पर बनाया गया है जो कि उड़ीसा में है। टिहरी बांध जो कि भागीरथी नदी पर बनाया गया है और ये उत्तराखंड में है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गैर सहतूत यानी नॉन मलबरी रेशम उत्पादित करता है? उड़ीसा, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर। बताइए कौन सा राज्य है जो गैर सहतूत का उत्पादन सर्वश्रेष्ठ में करता है? कौन सा राज्य है? हाँ बताइए जल्दी से बच्चे, जल्दी बताओ। तो वेरी गुड, यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन ए दिया है देन आप लोग का आंसर सही है, है ना, उड़ीसा। अगला क्वेश्चन है बच्चों, भारत में यूरेनियम खदान स्थित है, कहाँ स्थित है? अलवाए में, जादूगोड़ा में, खेतरी में, सिंहभूम में। बताइए। तो जी हाँ दोस्तों, यूरेनियम, यूरेनियम खदान ये कहाँ है? तो आपको याद रखना है झारखंड के जादूगोड़ा में, है ना। तो यूरेनियम खदान जो है ये भारत के किस राज्य में स्थित है? तो झारखंड में। अब झारखंड में कहाँ? तो जादूगोड़ा में है, ये याद रखना है। अगर आपसे यहाँ पर यूरेनियम खदान ना देकर अगर आपसे बोल देता तांबे की खदान के बारे में बताइए, तांबे की खदान ये कहाँ स्थित है? तो ये भी याद रखना है, ये तांबे की खदान ये भारत के राजस्थान राज्य में है और एक जगह है खेतड़ी, वहीं पे है ना। तो तांबे की खदान कहाँ है? खेतड़ी में है, खेतड़ी। और ये खेतड़ी है कहाँ? तो ये राजस्थान में है, ठीक है। हाँ, तो तांबे की खदान खेतड़ी होगा, यूरेनियम खदान जादूगोड़ा में होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत के पूर्वी तट में प्राकृतिक बंदरगाह है, कौन सा है? कोलकाता में है, चेन्नई में है, तूतीकोरिन में है, विशाखापट्टनम में है। जल्दी से जवाब दीजिएगा। भारत के पूर्वी तट में जो प्राकृतिक बंदरगाह है वो कहाँ पे है, कहाँ है?
तो वेरी गुड, वो कहाँ है? विशाखापट्टनम में है। विशाखापट्टनम यानी ऑप्शन डी जो है आपके क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, है ना। यानी भारत के पूर्वी तट पर स्थित प्राकृतिक बंदरगाह विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है और ये देश का, ये देश का सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह माना जाता है, ठीक है, सबसे अच्छा प्राकृतिक बंदरगाह माना जाता है। अगर बच्चों ये पूछे कि भारत का सबसे बड़ा, अगर आपसे पूछे कि भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कहाँ है, भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कहाँ है बताइए। हाँ, तो ये कहाँ है? ये मुंबई में है, याद रखना है, ओके, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। यदि क्लास अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर दे देना, अदरवाइज डिसलाइक भी कर सकते हो यदि क्लास अच्छी नहीं लगी हो तो, ठीक है। बट मैं तो आप लोगों के लिए हमेशा खड़ा हूँ, हमेशा सपोर्ट में रहूँगा, है ना। जब तक कि आप लोग मुझे अच्छा कोई कोर्स लेकर नहीं दिखा दोगे तब तक, तब तक ये Ritesh आपके साथ है, है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।